मानसुन सत्र में विपक्ष के सवालों से घिरी बिहार सरकार के उपर जब अपनों ने सवाल उठाया तो सूबे के मुखिया नितीश कुमार तिलिमिला उठें पीचडी विभाग के मंत्री सही तमाम अलाधिकारियों को नाप देने की चेताउनी दे डाली सवाल बीजेपी एमेलसी ने उठाया था लिहाजा जबाब बीजेपी कोटे के मंत्री को ही देने के लिए कहा गया नितीश कुमार इस बास से खफा थे कि बिहार में पेजल की समस्या है ऐसे में खराब पड़े चापा कलों को दुरूस्त करने की जगा उस पे गलत बयान बाजी या गलत रिपोर्ट सदन के अंदर कैसे कोई अधिकारी दे सकता है मुख मंत्री ने तो चेताओं नी दे डाली सरकार का डारेक्शन साफ है और उसके बाद भी चापा कल तुम्हारा अगर ख़राब पड़ा हुआ है तो जिम्मेवारी तो हमने सीप सेक्रेट्टी को कर दिया कि कौन जिम्मेवार है नीचे से उपर तक आइडेंटिफाई करिए और एक्शन लीजिए ऐसे नी छोड़ा जाएगा ये बात नहीं है कि जिसको जिम्मेवारी दिया हुआ ये काम करो वो काम नहीं करेगा और कहीं रिपोर्ट आ जाएगा और उसके माधिन से बिहार को नी तीजकुमार तो काफी चिंती थां आपके विभाग के रिपोर्ट पर अगले ही सवाल पर मंत्री जी भागते अब मंत्री जी का भागना था कि विपक्ष ने सवाल उठाया यहां तक कॉंग्रेस ने इस्तिफे की मांग कर डाली लेकिन मुख्रमंत्री ने जिस दंग से बाते हैं उससे असकुष्ट हो गया है पी एचीडी विवाग में ब्रस्टाचार है और यह मुख्रमंत्री जी के न सवाल उठाया उसके बाद फस्ट बिहार ने जब उनसे सवाल की तो क्या जवाब मिला सरकार के जो नौकर्षा है वो कहते हैं सब काम इंप्लिमेंट कर देंगे चापा कालगरा दिया गया है पानी मील रहे हैं और ग्राउंड जीरो पर जवाब देखेंगे तो वह सुन नह नहीं किये गये हैं यही सवाल को मैं कर रहा था कि आप मैं चुनावती दे रहा हूं आपके जवाब का आप इसको जांच करा ले और जांच कराके कारवाई करें कि जिन अधिकारियों ने बगैर सोचे समझे सदन को गुमराह करने का प्रयाज किया है यह लोगक तंतर का सब करने वाले लोग अपने नौकरसाहों पर कसाउटी नहीं रखेंगे तब तक यह बिहार के जन्मानस को चाहे हिल्द का मामला हो एजुकेशन का मामला हो पानी का मामला हो स्वास्त का मामला हो पूरी तरह हम ग्राउंड जीरो पर जब तक सर्वेक्षन नहीं कराएंगे तब त झाल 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 झाल